तो फ्रेंज आज हम लोग देखने वाले हैं AWS Code Deploy Service के वारे में गाईज यह हमारा AWS CICD Pipeline के Series का आखरी Service होगा जो मैं आप लोग को से आज डिसकस करने वाला हूं अगर आप लोग मेरे Code के वीडियो को देखना चाहते हैं तो मेरे Series में जाकर के देख सकते हैं तो आगे बढ़ते हैं तो दोस्तों Code Deploy होता क्या है सबसे पहले मैं आपको यह बता दू कि Code Deploy का यूज करके हम लोग जो delivery होता है जो package होता है उसे जो changes होता है उसे हम लोग production system पे Deploy कर सकते हैं तो यह एक तरह का manage service होता है और यह आपके deployments को automate कर देता है और यह scalable होता है Guys scalable means कितना भी ज्यादा load कि आपको यह service automatically scale करेगा और यह एक क्या दो क्या हजार हो EC2 पे एक बार में आपको deploy कर सकता है ठीक है दोस्तों तो अब आए देखते है कि किन किन चीजों पर हम लोग deploy कर सकते हैं तो हम लोग on-premise servers पे कर सकते हैं EC2 instance पर कर सकते हैं Lambda पर कर सकते हैं और ECS जो की container service होता है उस पर कर सकते हैं तो आजे दोस्तों अब हम लोग आगे देखते हैं कि इसके क्या-क्या बेनिफिट्स है यह सबसे पहला चीज यह आपके सारे प्रोसेस को आटोमेट करता है कोई इसे से कारण आपका डेप्लोमेंट बहुत ही फास्ट हो जाता है इसमें रोल बक फीचर होता है अगर हम कोई भी इसatta अगा तो इस एगर आपको को आगया तो यह भ reduced अक आप कर सकते हो दूरी इस गाइज मैं इत्वीध डेप्लाइमें पे एक अलग से जीज केस से पे अलग से aggiुट आना हूं इसका प्रोजेक्ट करके मैं कप्रोजेक्ट आप लोगो निखाऊंगा बूग डेप्लाइमेंट पे वह दूसरे विडियो मैं बताऊंगा और आप जैसे कि हमारा Lambda हो गया, ECS हो गया, वहाँ पे आप Canary Deployment, Linear Deployment, All At Once Methods, यह सारे Methods को आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है दोस्तों, गाईज अगर आपको लगराओ, अगर आप सोच रहाँ कि यह सब क्या होता है, कैसे होता है, तो मैं आप लोग किंता मत करो, मैं पर्सनली जब एक-एक करके Projects, मतलब यह सारे Methods पे एक-एक नय पर्जेक्ट मैं वीडियो बनाऊंगा, पर्जेक्ट के लिक्ट्र बनाऊंगा और उसे मैं अप्लोड करूँगा, तो अब आम लोगो देखते हैं कि यह काम कैसे करता है, लिट्स सपोज गाईज कि यह हमारा Code Pipeline है, ठीक है, और डेवलपर ने क्या किया, डेवलपर के पास उनका अपना source code है, यह है उनका source code, तो अब यह पूरे pipeline में यह procedure follow कैसे होता है, तो जैसे ही आपका code pipeline trigger होता है, वो क्या करेगा, कि आपके पास source code है, इस source code को वो source artifact के आपके history bucket पे upload करता है, जब वो history bucket पे upload हो जाएगा, उसके बाद आपका code build होता है, वो run होना start होगा, औ code build फिर उस code को क्या करेगा, बिल्ड करता है, और जब वो code build उसे बिल्ड करतेगा, तो उससे जो artifacts produce होंगे, उस artifacts को code build क्या करता है, फिर से S3 में उसे upload करता है, जिसे हम लोग build artifact के नाम से जानते हैं, और build artifact क्या होता है, उसे code deploy use करता है, for the deployment over EC2 instances, यह पूरा workflow है, आपको code pipeline by using, आपको GitHub repository, code build, code deploy, ठीक है दोस्तों, तो चलिए दोस्तों, अब हम लोग अपने use cases को देखने वाले हैं, कि आखिर इस वीडियो में हम लोग क्या perform करने वाले हैं, तो हमारा use case क्या होगा, कि हमारे पास multiple node.js, मैं क्या करूँगा, मैं node.js messenger app आपको deploy करके दिखाने वाला हूँ, multiple EC2 instances पे, guide ubuntu machine पे, तो let's suppose कि यह हमारा public subnet है, जिसे में मैंने 2 EC2 instances रखा है, जिस पे node.js messenger app रन कर रहा है, अब code को deploy करने के लिए मैं क्या करूँगा, मैं जो developer होंगे, मैं pipeline create करूँगा, repository से आपको instances तक, तो जो हमारे developer होंगे, वो क्या करेंगे, वो अपने code को, वो अपने code को इस GitHub पे डालेंगे, और चुक्कि मैंने यहाँ pipeline create कर रखा है, from GitHub to multiple EC2 instances, तो जैसे ही हमारा developer उसे commit करता है, उस change को commit करेगा, कमिट करते ही जो code है, वो suddenly आपको pipeline के थुरू हो करके जाएगा, और code, यह जो code deploy है, उस code को वो क्या करेगा, उस delivery, उस changes को, इस multiple EC2 instances पे वो deploy कर देगा, तो यह हमारा आज का use cases है, अब guys इसे perform करने के लिए हमें क्या-क्या steps perform करने होंगे, चलिए वो देख लेते हैं, तो पहला step क्या होगा, सबसे पहला step हमें IEM role define करना होगा, बोर्ट यह code deploy के लिए, और EC2 instance के लिए, इस दोनों के लिए role deploy करना बहुत ही ज़ड़ी है, because code deploy क्या करेगा, हम दो तब कुछ कर नहीं रहा है, code deploy खुद से उसका काम है EC2 instance को इसलिए उसे role चाहिए, और EC2 instance पे आपको क्या हो रहा है, code deploy किया जा रहा है, तो S3 से code आएगा, आपको code deploy होगा, तो आपको हमें EC2 instance को भी एक role देना होगा, उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, तो पहले सबसे पहले हम लोग role बना लेंगे, उसके बाद हम लोग Ubuntu machine को launch करेंगे, विच user data, यह user data मैं आप लोग को code के साथ दे दूँगा, ठीक है, यह user data क्या करता है, आपको इस Ubuntu machine पे, आपको Node.js का जो भी टूल है, software से उसे install कर देगा, ठीक है, इसके बाद हम लोग code deploy पे जाएंगे और code deploy में application create करेंगे, उस application के अंदर deployment group create करेंगे, उसके बाद हम लोग फिर यह जो pipeline है, वो pipeline हम लोग develop करेंगे, उसके बाद हम लोग क्या करने वाले हैं, यह जो source code है यहाँ पे, वहाँ पे जो भी code होगा उसे modify करेंगे, उस changes करेंगे और उस change को commit करेंग यह काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, ठीक है दोस्तों, तो guys इससे पहले कि हम लोग console पे जाएंगे, आप लोग please मेरे चैनल को subscribe कीजे, like कीजे, अगर कोई पी issue हो, कोई भी issue हो ता आप लोग मुझे comment कीजे, या पिर आप लोग मुझे directly email भेज सकते हो, मैं definitely आप लोग को reply दूँगा, ठीक है, अब आईए हम लोग देख लेते हैं कि कौन सा application हम लोग use करने वाल है, तो guys यह हमारा messenger app होगा, ठीक है दोस्तों, और यह हमारा source code होगा, guys इस source code का जो link है मैं अपने description में मैंने दे रखा है, आप लोग direct access कर सकते हो, तो चलो दोस्तों, हम लोग demo के लि हम लोग अपने इस project को create करने वाल है, तो guys सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, IAM role create करेंगे, guys IAM role create करने से मैं पहले आपको बता दू कि मैंने already कुछ instances को अभी-अभी launch कर रखा है, because मैंने इसलिए already launch करते है क्योंकि यह time लेता है, इस instance में कुछ नहीं है, तो अभी like completely blank instances है और मैंने इस instance को, मैंने एक user data आपको use किया था, जो मैंने आपको अलेडी बता है, आपको देख सकतो, यह user data हम मैंने code रिस्टर पोजेक्टी में डाल रखा है, मैंने इस code, इस user data को use किया, इसे launch करने के लिए, यह हमारा user data कर क्या रहा है, यह क्या करेगा, सबसे पहले बस अपडेट कर रहा है, उसके बाब node.js install कर रहा है, फिर जो node package manager है, उसे install कर रहा है, और finally package, आपको सारे packages को install करेगा, तो guys, यह package manager को install कर रहा है, तो guys, आपको देख सकते हो कि हमारा जो भी instance है, यह already launch हो चुका है, अब मैं क्या करने वाला हूँ, मैं इसमें से, इनका जो tagging ह production one, इसे change कर दूँगा, guys, मैं इसे change कर रहा हूँ, मैं जब project create करूँगा, pipeline का तम मैं आप लोग को बताऊँगा, because tagging बहुत ही ज़्यादा जोड़ी है, guys, tagging बहुत ही important part होता है, जब अब real world में काम करने जाओगे तो, तो चलो दोस्तों, अब हम लोग IAM role create कर लेते हैं, यहां से हम लोग IAM console में जाकर role पर जाओगे, create role करोगे, सबसे पहला हमें क्या करना है, EC2 instance के लिएक role create करना है, तो यह EC2 instance आपनों यहां से select कर लेंगे, यहां से next permission पर click करेंगे, यहां पर मैं क्या कर रहा हूँ, मैं यहां by default आपको administrator access देने वाला हूँ, S3 का access देने वा code pipeline, चलो code deploy कर देता हूँ, मैं code deploy को मैं access देता हूँ, ठीक है चलो दोस्तों, तो यह हमारा role create हो गया है, यह क्या होगा, इसका नाम मैं दूँगा, EC2 to code deploy, चलो ठीक है, यहां से create role कर देते हैं हम लोग, आपका इस हमें aqr role create करना है, आप लोग को याद होगा, जो की है code deploy के लिए, तो हम लोग code deploy for EC2 instance करने वाले हैं, तो पहला वाला को select करना होगा, यहां से next कीजे, permission पर जाईए, यह already आपको यह role बना कर रखा होगा है, तो हमें यहां से कोई भी add नी करना है, आपको देख यहां से मैं इसे create कर देता हूँ, अब हम लोग क्या करेंगे, next step क्या होगा, जो मैंने already सारे instances को launch कर रखा है, उन सारे instances को मैं one by one क्या करूँगा, उसे उस पे यह role attach कर दूँगा, guys, guys, आप जब भी instance create कर रहो हो, आप उस time भी इस role को attach कर सकते हो, but मैंने उस time actually role create नहीं किय अभी मैंने create किया है, इसलिए मैं इसे अलग से attach कर रहा हूँ, यहां से save कर देंगे, production 2 पर जाएंगे, security modify IAM role, यहां से EC2 to code deploy, फिर third वाला जो है, production 3, इस पे भी जाके modify IAM role, इस पे भी EC2 to code deploy, गई आप लोग सोच रहे होंगा, कि मैंने Mac 3-3 servers क्यों use कर रहा हूँ, तो मैं सामना करना पर सकता है, जहां पर multiple instances हो, और multiple instances different different applications run कर रहा हो, उस situation में आपको बोला जाए कि भाई, 10 instances है, तो आपको उस पांसी पे deploy करना है, बाकि पांसी पे deploy नहीं करना है, तो उन सारे चीजों को कैसे करेंगे, वो हम यहां देखेंगे, यहां हम क्या करने वाले है, बस production 1 और production 2 पे deploy करेंगे, code को production 3 पे deploy नहीं करेंगे, ठीक है दोस्तो, इसलिए मैंने यहां तीन instances create किया है, अब आपको क्या करना है, मैंने IEM role create कर दिया है, servers create कर दिया है, अब code pipeline, आपको code deploy में जाना है, और पहले code deploy project create करना है, guys ज्याद रखना, code pipeline से पहले code deploy create project करना होता है, getting starting starter पे click करोगा, यहां पे आपको application create करना होता है, application का नाम क्या होगा, code deploy, application का नाम code deploy, आपको कहा करना है, EC2 on premise, lambda या EC2 पे करना चाहता हूँ, यहां से application create कर लो, application create करने बाद आपको create deployment group पे जाना होगा, और यहां पे जाकर करके आपको deployment group create करना होगा, इसका नाम मैं रखत को देप्लॉमेंट г्रूप सर्विश रोल घजई ंवह वह सर्विस रोल है जो मैं इस से मेक्रिट किया था यह आपको इसे क्या करना इसे यह has यहां भी नियुझ तो और जो इस ना box इन प्लेस पे भी मैं auto scaling group नहीं है मेरे पास on-premises instance नहीं है मेरे पास मेरे पास क्या है Amazon EC2 instance तो मैं Amazon EC2 instance करने वाला हूँ गाइज अब मैं जैसा कि आपको बोला था tagging, tagging क्यों इतना important है तो की पे आजाएए आपको यहाँ पे as per tag आपको select करना होता है कि कौन कौन सिंस्टेंस पे हमें deploy करना है तो हमें क्या करना है production 1 और production 2 पे deploy करना है तो मैं यहाँ की में name दूँगा और यहाँ क्या दूँगा production 1 next मुझे deploy करना है name production 2 मैं production 3 select नहीं करूंगा तो guys third वाले server पे यह deploy नहीं होगा अब क्या करना है आप दो देख सकते हो चलो तो यह दोनों select कर लिया मैंने production 1, production 2 अब guys यह code deploy agent है जिसके जो जिसे कारण आपका यह सारा process होता है यह agent help करता है खाम करने में तो मैं क्या करूंगा यह install AWS code deploy agent मैं इसे allow कर रहा हो कि यह जो agent है वो server पे जाके install हो जाए मैं never करूंगा तो इंस्टॉल नहीं होगा only once करूंगा तो एक बाद इंस्टॉल होगा और now schedule update करूंगा तो मैं अभी भी इंस्टॉल हो जाएगा और future मैं जब कभी इस agent का update आएगा वो automatically update कर देगा तो अब देखो यह बहुत important है यहां पर लोग देख सकते हो तीन options है deployment settings में हम deployment कैसे करना चाहते है all at once means यह जो production 1 और production 2 है दोनों पर एक ही साथ deploy होगा half at once means पहले production 1 पर deploy होगा जब वो deploy होगा उसके बाद production 2 पर deploy होगा या फिर one at a time means पहले एक server पर वो successful होगा या तब second server पर वो successful होगा तो फिर third server पर मैं यहां क्या करेंगा मैं चलू आपको आपको सो करूंगा half at a time means यहां दो server है production one और production two पर deploy करने वाला हूँ तो ये क्या करेगा पहले production one पर deploy करेगा उसके पाच production two पर deploy करेगा ठीका production one पर करेगा फिर प्रोटक्शन टूपे करेगा तो मैं इसलिए यही रीजन है कि मैंने आपको तीन सर्वर्स लांज किया था और मैं इस तीनों में समझा सको तभी मैंने ऐसा किया था ठीक है दोस्तों अब आप देख सकतो इनेबल लोट बैलेंसिंग हमारे पर से लोट बैलेंसर नहीं है मैं इससे डी सेलेक्ट कर रहा हूं एडवांस में आजाओ ट्रिगर यह हैं आप लोट ट्रिगर कर सकता हो रोलब्यक कर सकते हो तो मुझे कुछ नहीं करना है मैं यहाँ से create deployment group कर दूँगा तो guys हमारा deployment group पी create हो गया अब हम लोग final चलते हैं pipeline pipeline करते हैं और guys pipeline में क्या होता है यह normal सा pipeline है और इसके अंदर हम लोग mention करेंगे कि हमारा source क्या होगा GitHub हमारा deployment हम लोग कैसे करेंगे तो code deploy का use करके कहां करेंगे तो easy to करेंगे यह सारे चीजे हम लोग यह तरह से बस एक तरह का बस pipeline है जो कि आपको create कर देता है इन एक order में चीजों को execute करने के लिए एक automated way में तो pipeline का चलो नाम यह उकला दूँगा मैं बस pipeline का नाम pipeline ही दूँगा ठीक है दोस्तों अब advanced settings अब यह क्या यह artifact store है यह pipeline आपका artifact कहां store करेगा तो मैं तो आपको मैं यहाँ default location S3 का दे देता हूँ क्या मैं क्या की use करेगा तो चलो AWS managed की मैं यहाँ यूज करता हूँ next source provider guys source क्या है github मैं इसे connect to github करूँगा guys मेरा like मैंने already github को authenticate कर रखा है इसलिए मुझे password वगेरा की जोरत नहीं है आप लोगों को password देना होगा repository क्या है code deploy to EC2 node.js in node.js branch क्या होगा मैं main branch यूज करूँगा और guys यहाँ देख लो github webhooks यूज कर रहा हूँ क्योंकि जब भी कोई भी changes commit किया जाएगा automatically यह उसे deploy करतेगा next मैं build stage को skip कर रहा हूँ guys मैं cold build को use नहीं कर रहा हूँ यहाँ पर मैं बस code deploy को use कर रहा हूँ तो इसे मैं skip करूँगा अब code deploy पे हम लोग आते हैं code deploy guys आप लोग इन सारे चीज़ें deploy कर सकतो मैं code deploy use कर रहा हूँ अब code deploy में आ जाओ मैंने जो application create किया था code deploy वह है और जो deployment group की group create किया था code deploy group यह है यहां से नेश्ट करो और यहां पर आप लोग रियू करके create pipeline करना होगा जैसे ही मैं create pipeline पे क्लिक करूंगा automatically deployment स्टार्ट हो जाएगा बट मैं भी क्लिक नहीं करना हूँ इससे पहले मैं आपको कुछ तमाम बाते समझाने वाला हूँ यह हमारा source code repository है जहाँ यहां पर developer ने क्या किया node.js के सारे code को यहां पर डाल रखा अब दोस्तों अब क्या है अब आप लोग यहां पर देख सकते हो मैंने app aspect file यहां पर create कर रखा गाईज यह app aspect file आखिर है क्या यह होता क्या है तो हम लोग का यह यह जो code deploy है ना दोस्तों यह जो code deploy मैंने select किया है deployment AWS code deploy यह ऐसे कैसे पता चलेगा कि करना क्या है वह सारे के सारे इंस्ट्रक्शन्स दिये होते हैं इस app aspect.yml file में ठीक है दोस्तों तो चलिए हम लोग इस app aspect.yml file को देखते हैं Guys code deploy बस इसे देखता है उसे और किसी चीज़ से कोई मतलब नहीं ठीक है तो code deploy इसके अंदर आएगा और सबसे पहले देख लेगा आपको वर्शन तो 0.0 ही होगा OS देख लेगा चोल आपका Linux operating system में अब यह देखेगा files, source में क्या file है और उसे destination में किधर copy करना है तो source में root से आपको सारे files को उठाएगा as per my command और उसे slash home slash ubuntu इस location पे सारे code को वो अपना डाल देगा उसके बाद आता है hooks, guys hooks यह क्या है, यह life cycle event है मैं अभी आपको hooks के बारे में थोड़े detail में बताने वाला हूँ, एक दरह समझ लो कि आप अपने जो destination server है जो यहाँ पर production 1, production 2, production 3 है तो जो destination server है मेरा, उस server पे मैं कोई भी script को run कर सकता हूँ, तो मैं चाहता हूँ कि मेरा code deploy होने से पहले कोई script run करे, या फिर code deploy होने के बाद कोई script run करे, तो हम लोग इस hooks का use कर सकते हैं, तो मैं यहाँ कर रहा हूँ क्या, after install, means install means यह जो code है, वो install होने के बाद, वो copy होने के बाद, after install script run करे, और जब यह script run कर जाए, उसके बाद application start करने के लिए, मैंने एक अलग script बना रखा है, application start.sh, यह वो run करेगा, और timeout 100 है, means 100 seconds तक यह run करेगा, ठीक है दोस्तों, अब आप लोग को मैं वो script दिखा देता हूँ, वो क्या-क्या script है, यह after install.sh है, यह क्या simple सी ब dependencies install कर देगा, उसके बाद application को start करने के लिए हमें, इसी location पे यह वाला जो command है, यह run करना होगा, इससे हमारा application run करने लएगा, तो guys, यह होग कि आप लोग समझ गए होगे हमारे इस code को, कि मैं app spec files से क्या-क्या करने की process कर रहा हूँ, guys, अभी मैं क्या करूंगा, pipeline create करूंगा और deployment में इसे थोड़ा वक्त लगता है, उस बीच मैं आप लोग को app spec file के बारे में थोड़ा detail में जानका रही दूंगा, तो चले यहां से create pipeline करते हैं, pipeline already exist, duplicate names are not allowed, okay, so, मैं को क्या करना होगा, इधर मैं, one new कर देता हूँ, new, ठीक है, अब फिर से मैं इसे, चलो run करता हूँ, इसकी, यह सारा का सारा, चलो सही है, next, create pipeline, pipeline, यह क्या इस हुआ रहा है, तो मैंने new दे रखा इधर, फिर क्या प्रोब्लम है भाई, AWS code, pipeline, service role, USS1, एक काम करता हूँ, मैं इसे, I think कुछ ले नहीं रहा है, मैं इसे cancel करके, फिर से मैं create करता हूँ, सेम चीजों को, कोई बात नहीं, यहां मैं फिर से नया नाम दूँगा, pipe, चलो new, ठीक है, यह देख लो, यह totally new service का नाम है, कोई बात नहीं होता है, अब इसे मैं artifact store कर दूँगा, यहां से next, source provider क्या होगा, हमारा GitHub होगा, ठीक है, चलो जो मैं repository है, वो node.js, main branch, next, skip build stage, skip deployment, मैं क्या करूँगा, AWS code deploy, application name, code deployment group, next, यहां से मैं create pipeline. Guys, अगर आपको यह वीडियो पसंद आ रहा हो, तो please subscribe और like करें, तो आप लोग देख सकते हैं guys, कि हमारा pipeline deploy हो गया है, और यह in progress है, तो जब तक यह चलता है, हम लोग चलते हैं, मैं आपको app spec file के बारे में कुछ details share करना चाहूँगा, तो दोस्तों, आज़े हम लोग अपने app spec file को देखते हैं, तो app spec file क्या होता है, यह सबसे पहले YAML format में होता है, अगर आपको EC2 पे कोई भी deployment करना हो, और यह बहुत ही compulsory है, कि it must be placed in root directory, ठीका दोस्तों, आपको root directory में ही app spec file को डालना होता है, अब यह क्या-क्या determine करता है, मैंने आपको अलड़ी बटाया what to install, क्या-क्या install करना है, और क्या life cycle events यूज़ करना है, अब guys आपको याद होगा मैंने अपने app spec file यह बस दो ही hooks डाल रखा था, एक था after install और दूसरा क्या था application start, तो उसके अलावगे भी बहुत सारे hooks होते हैं, तो चलिए आईए उन सब को एक-एक करके देखेंगे हम लोग, और दोस्तों आप लोग को मैंने यह भी पता रखा था, यह code deploy क्या करता है, बस app spec file की content को ही समझता है वो, ठीक है दोस्तों तो आईए हम लोग hooks देखते हैं, तो जब भी हम लोग app spec file को लिखेंगे तो यह version जो होता है, यह 0.0 होगा, और OS मैंने Linux रखा है, क्योंकि मैं Linux operating system यूज कर रहा हूँ, अगर आप Windows यूज करना चाहते हो तो आपको Windows लिखना होगा, ठीक है दोस्तों उसके बाद आता है files, तो इस files में हम लोग क्या करते हैं, यह source है, यहां पर आपको source location से कौन-कौन सा file आपको move करना है, server पर यहां पर वो देंगे और destination में, आपको destination के location पर कौन-कौन सा, किस location पर आपको इस files को move करना आप वो दोगे, और यह जो पहला line मैंने लिखा है, बहुत ही important line है, यहां क्या होता है, hooks में, दू hooks होता है, एक होता है before install और after install, guys, जब before install hooks execute हो जाए, उसके बाद यह files वाला section execute होता है, और उसके बाद फिर यह after install section execute होता है, अब यह section मैं अभी आपको यह सारे section को यह करने वाला हूँ, explain करने वाला हूँ, अब आता है third section क्या होता है permission, guys, Linux में ऐसा बहुत कुछ होता है कि आप चाहो तो किसी file पे special permission देना चाहता है, हो सकता है कोई ऐसा application हो जिस पर आप कुछ special permission देना चाहते हो, तो आप इसके थुरुक कर सकते हो, ठीक है, अब हम लोग देख लेते हैं कि hooks के बारे में देखते हैं कैसे hooks को लिखा जाता है, guys, यह भी बहुत important line है, अगर आपको कोई भी script servers पर रन नहीं करना है तो आपको hooks लिखने की कोई जरूद नहीं है, ठीक है, अब देख लो hooks में क्या-क्या आते हैं, यह सारे important hooks है, जो मैं आपको बताने वाला हूंगा है, जैसा बहुत सारा ऐसा application होता है, जहां पर आपको deploy करने से पहले application के services को stop करना होता है, उस application को stop करना होता है, तो उसके लिए application hook का नाम होता है, application stop, और location में आपको कुछ नहीं करना है, उस application को stop करने का जो भी script है, आपको उसका location दे देना है, और उस script को आपको GitHub बगरा जैसे जो भी आपको repository है, वहां पे डालना है, उसके बाद आता है before install, गाईज जैसा होता है कि जब भी application या कोई change, कोई भी commit करने वालों किसी भी code को, तो कभी किसी किसी situation में ऐसा भी होता है कि आपको कुछ command होते हैं, कुछ ऐसे चीज होते हैं, जो आप चाहते हो, कुछ dependencies होते हैं, जो आप चाहते हो कि code को deliver करने से पहले उसे install कर दिया जाए, तो उन चीजों को script के थूरू यहां से pass क packages को आपके server पे move कर देगा, उसके बाद फिरी से आपका यह after install section जो है, वो execute होगा, इसमें भी यही है, जब आपका package deliver हो गया, उसके बाद आपको यह after install section में जो भी script होगा, वो run करेगा, गई जैसा होता है कि अगर आप application deliver करने के बाद ही कुछ ऐसे important commands होते हैं, जो आपको हो सकता है कि अगर कुछ services आपने stop किया हो, अगर आपने application को stop किया है, तो उसे start करने का भी procedure होगा, और उस start करने का procedure को आप Azure script इस application start section में पास कर सकते हो, फिर आपका application सही से काम कर रहा है, यानि उसे validate करने के लिए हो सकता है, आपको यासा script हो, तो आप उस script को भी source code representative में डाल सकते हो, और उसका location यादे के उसे आपको install कर सकते हो, वैलिडेट कर सकते हो अपने application को, यह सारे most important hooks है, अब इसके बाद हम लोग देखते हैं, कुछ और hooks हैं उसके बारे में, यह दोखो, यह क्या है before block traffic, तो जब भी आप किसी server पे आप deploy करते हो, तो वो क्या करता है, वो सबसे पहले आपके traffic को block करता है, ठीक है दोस्तों, तो let's suppose कि आपका जो load balancer है, ठीक है, आपको क्या करेगा, before block traffic, इस section में क्या करता है, कि deploy करने से पहले, ठीक है, आपको देख सकते हो, instances before they are deregister, means, जब आपका जो instance है, वो load balancer से deregister होना होगा, आप चाहते हो कि, इस dere chances पे, तो आप वो कर सकते हो, by using before block traffic section, second section आता है, आपको block traffic, यहाँ पर क्या होता है, यहाँ आपको कुछ नहीं करना है, यह reserve होता है, code deploy agent के लिए, अब वो क्या करता है, आप देख सकते हो, कि internet traffic को ही block कर देता है, ताकि वो instance को access ही नहीं कर पाए, ठीक है दोस्तों, यहाँ पे आप कोई भी script run नहीं कर सकते हो, ठड़ आता है आपको after block traffic, जब traffic block हो जाता है, अब आप चाहते हो कि traffic block होने के बाद कोई task run करे, ठीक है, और यहाँ क्या है, जब instances deregister हो जाए, उसके बाद अगर कोई task run रनना चाहते हो, तो वो आप इस section के अंदर कर सकते हो, फिर आत होता है, code deploy agent के लिए, यहाँ पे आप कोई भी script run नहीं कर सकते हो, और यहाँ क्या होता है, यह आपको internet traffic को allow करता है, तो इसके बाद आता है, after allow traffic, वो क्या होता है, जब instance आपका register हो जाता है, load balancer के साथ, तब finally, अगर आप कोई और task execute करना चाहते हो, तो आप इसके थूरू वो execute कर सकते हो, ठीका दोस्तों, तो यह था हमारा app strict file के बारे में कुछ तमाम बाते हैं, जो मैं आपको बताना चाहता था, तो चलिए हम लोग देखते हैं, अपने pipeline की यहर कि वो successfully deploy हुआ है, या नहीं, तो दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं, कि हमारा जो deployment था, वो successfully deploy हो चुका है, हमारा जो code था, आप लोग देख सकते हो, यह source क्या है, यह 7 मिनिट पहले मैंने यह सारे काम को किया था, और 6 मिनिट पहले आपका, जो मेरा deployment था, वो successful हो गया है, अब चलिए मैं अपनी EC2 की पर चलता हूँ और आपको दिखाता हूँ, तो पहले हम लोग यह देख लेते हैं, कि हमारा जो application है, वो access हो रहा या ने, आपको याद होगा, मैंने production 1 और production 2 पे deploy किया था, production 3 पे deploy नहीं किया था, तो production 1 और 2 access होना चाहिए, 3 access नहीं होना चाहिए, आप लोग चलो, मैं public IPv4 लेता हूँ, और जो node.js जो application है, वो port number 3.000 पे run करता है, तो मैं port number 3.000, तो आप लोग देख सकते हैं, हमारा जो application है, यह successfully launch हो चुका है, ठीक है, अब चलिए हम लोग देखते हैं, कि हमारा, आप लोग चलो, मैं भी दिखा लिता हूँ, काम कर रहा है या नहीं, तो मैं एक और इसे मैं यहां copy करता हूँ, और इसे मैं एक और tab पे खोल के रख लेता हूँ, एक सिपिन, हाँ, यहां मैं DCW के नाम से मैं इसे access कर रहा हूँ, और यह वाला जो है, यह मैं Wilson के नाम से access कर, यहां मैं लिखता हूँ, चलो, Hey TCW, मैंने लिखा तो यहां पर आपको देख सकते हो, यहां से message receive हो गया, मैं यहां से लिखता हूँ, Hey Wilson, मैंने यहां से भेजा और आपको देख सकते हो, यहां पर भी यह receiver है, अब आज हम लोग देखते हैं, second वाले जो production 2 है, उस पर यह काम कर रहा है, यहां पर IPv4 को copy करते हैं, 3000, okay तो लोग आज देख सकते हैं, यहां मैं चलो, रोहन नाम से करता हूँ, यहां पर आपको देख सकते हो, हमारा जो production 2 server है, वो भी perfectly काम कर रहा है, मैं इसे भी, यहां पर access कर लेता हूँ, यहां फिर से मैं TCW से लिखता हूँ, यहां क्या look होंगा, हे रोहन, आपको देख सकते हो, यहां पर हे रोहन आ रहा है, मिन्स हमारा यह application भी काम कर रहा है, अब हम लोग चलिए चलते हैं, ठड़ वाले पे, guys हमने यहां deploy नहीं किया था, तो यह क और production 2 पे कैसे क्यों deploy कर रहा है, production 3 पे deploy क्यों नहीं किया है, guys आप लोग को मैं चलो, कुछ source code मैं कुछ change करके लिखाता हूँ, source code क्या है, जैसे कि हमारा application, यह जो मैंने लिखा है, the cloud world, मैं इसे थोड़ा सा modify करने वाला हूँ, पहले मैं यहां edit कर लेता हूँ, guys आप लोग मुझे, modify क्या करना था, the cloud world, यहां मैं लिख देता हूँ, bracket में, version 0.2, तो, guys, यह मैं जैसे ही मैं यहां से commit करूँगा, वो automatically हमारा यह जो code pipeline है, वो run करेगा, मैंने commit किया, यह automatically, आप लोग देख सकतो, automatically in progress हो गया है, guys, इसे फिर से कुछ time लगेगा, तो मैं काम करता हूँ, जब तक यह run होता है, मैं तब तक इसे pause कर देता हूँ, तो, guys, आप लोग देख सकते हो, यह हमारा code, वो successfully deploy हो गया है, अभी ज़स्ट हो आया, guys, यह इस पर ज्यादा time ने लिया, because इसे बस minor changes करने थे, तो आईए, यहां पर हम लोग इसे अब refresh करते हैं, तो, guys, आप लोग देख सकते हो, कि यह हमारा जो है, यह modify हो चुका है, ठीक है, अब आइए, अब आइए, friends, मैं कुछ और चीजों का आपको देखा देता हूँ, आप लोग को मैं logs और history दिखाता हूँ, तो हमारा जो deployment हुआ है, आप यहां पर history पर जाकर के, जो भी execution हुआ है, आप उजहे देख सकते हो, यह हमारा जो है, अभी हुआ है, और यह उसके पहले बल एक्जिक्यूशन है, तो चलो यहां किलिक करते हैं, आप लोग देख सकते हो दोस्तों, यह source deployment मैं deployment action को देखना चाहता हूँ, यह हमारा source artifact है, चलो, एक सेकेंदा, यह हुआ, यह हुआ, विजुलाइसेशन, मैं यहां deployment के, यहां पर हूँगा, और यहां पर सारा detail आप देख सकतो, तो guys, यह हमारा deployment है, यह दोनों instances पर यह deploy किया है आपको, ठीक है दोस्तों, तो आप लोग देख सकतो हमारा दोनों instance पर successfully deploy हो गया है, और guys, यहां ज्यादा time इसलिए नहीं लगाया, आपको पता भी नहीं चल रहा है कि दोने instance में इतना जल्दी कर दिया, आप जख सकतो duration, कोई फर्क नहीं दिखेगा आपको, ठीक है दोस्तों, चुल, मैं कांट करता हूँ, मैं old वाला, जो मैंने पहली बार जो deploy किया था, मैं आपको वो दिखाता हूँ, शायद वहाँ पर differences पता चले, guys, यहाँ one by one ही कर रहा है, बत इतना minor changes मैंने किया है कि यहाँ differences समझ में ही नहीं आ रहा है, पता ही नहीं चल रहा है, ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर हम लोग यह पुराने वाले है, हाँ, आप लोग यह देख सकते हो, यहाँ पर टा 15 seconds लगे थे, मैं इसे events को देखता हूँ, यह देख लो, आप लोग यह सारे hooks से जरूर यह गया था, आप लोग देख सकते हो, application hook before install, install, but actually यहाँ कुछ भी नहीं था, इसलिए वो duration बिल्कुल ही नहीं जा, less than one second, ठीक है, after install आप लोग देख सकते हो, 6 seconds लगा और application start, one second, यहा बस 6 seconds लग रहा है, इसलिए बिल्कुल पता ही नहीं चल रहा है कि दोनों instances में से, मैं लग वन बाई वन किया था, यानी, जैसे आप लोग देख सकते हो, 6 से 10 seconds लग रहा है, तो इसलिए पता नहीं चल रहा है, यह वन बाई वन ही हो रहा है, ठीक है, दोस्तों, मैं second वाला क भी पता नहीं चल रहा है, खर कोई बात नहीं गाईज, बट जब आप बरे बरे कोर्ट को ऐसे करोगे न, तो वहां पर आपको clear differences समझ में आ जाएगा, ठीक है दोस्तों, तो, ओके चलाओ, हम लोग instance पर भी देख लेते हैं, instances पर क्या क्या हुआ है, परफॉंग, और इसे म भी open कर लेता हूँ, और code deploy पे, ओके, यह देख सकता हूँ गाईज, यहाँ मैं आपको यह path show कर देता हूँ, slash home slash ubuntu guys, as per हमारा जो भी appspec.yml file है, as per this, हमें slash home slash ubuntu, यहीं पर यह code को क्या करना था, deploy करना था, तो वो गाईज इदार है, अब आप लोग देख सकते हो कि मैंने क्या क्या, आफ्टर इंस्टॉल रण कि, आफ्टर इंस्टॉल पर क्या था, npm मैं इंस्टॉल कर रहा था, package manager तो वो इंस्टॉल हु यहाँ पर, यह जो code है, यहाँ पर note module नाम का कोई भी file नहीं है, तो without note module जो बाकी सारे files है, वो copies हुए है, और जब हमारा जो after install, जो command run किया है, वो आपको यह package को install किया है, जो है modules होता है, उसे install किया है, और उसके बाद later on, हमारा जो application starts script था, वो run हुआ, और उसके बाद हम हमारा जो application है, वो चलने लगा, ठीक है दोस्तो, तो दोस्तो, actually मैं आप लोग को यह को और चीज़ बताना भूल गया था, तो मैं पहले आपको वो बता देता हूँ, तो यह हमारा code था, अब आप लोग को मैंने बताया था कि code deploy agent install होता है, और जो भी processes होते हैं, वो server पर कैसे होते हैं, तो server पर एक location होता है, गाईज, मैं पहले route पर जाता हूँ, यहां पर मैं cd space opt, यहां जाओगे तो आप लोग देख सकते हो, code deploy agent, यहां cd slash code deploy agent के अंदर जाओ, आपको गाईज, इसके अंदर आप लोग को, आप लोग को यह देख सकते हो, deployment route, सारे details, जो भी आपका deployment हुआ है, वो सब कुछ यहां पर आप यहां से मैं deployment route पर जाता हूँ, आप लोग देख सकते हो, यह जो भी यह हमारा, इसके अंदर हमारा सारा files होगा, यह instructions है, यह locks है, चलिए मैं file scope को दिखा देता हूँ, 29, आप लोग देख सकते हो, यह दो deployment मैंने किया है, जो भी मैंने दो deployment किया, दोनी यहां सो कर रहा है, cd d- capital j, अब जिसके अंदर जाना हूँ, उसके अंदर जाके आप लोग उसके सारे details को देख सकते हैं, ठीक है, दोस्तो, यह deployment archives है, यह locks है, चलिए मैं आप लोग दिखा देता हूँ, deployment archives के अंदर क्या है, deployment archives के अंदर हमारा सारा files, सारा folder है, ठीक है दोस्तो, और यह locks हो गया, तो guys, जब भी यह deploy होता है न, guys, आप एलगी सोच रहा होंगो, कि यह application start root SS, मैं cd- यह क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि अगर मैं cd-space slash home slash ubuntu, अगर मैं इस location पर नहीं गया न, तो यह command है न, guys, यह command आपका इस location पर run करने लएगा, ठीक है, तो इस location में run करेगा, तो आपका फि files को copy कर रखा है, जहां पर मैंने modules को install कर रखा है, वहाँ पर मैं पहले jump कर जाता हूँ, फिर उसके बाद मैं उस command से उसे start करता हूँ, अब चलिए, मैं आपको, चलिए, logs में चल के देख लेते हैं, cd-space, logs, चलिए, इसे, cat script को देख लेते हैं, यह आप लोग देख लों, guys जो भी हमारा script run हुआ है, यह उसका सारा detail है, यह log file में, आप लोग इसे देख सकते हो, ठीक है दोस्तों, चलिए, हम लोग बाहर निकलते हैं, और भी कुछ होगा, तो मैं वो भी आपको दिखाऊंगा, इसके अंदर, चलो, deployment logs के अंदर चलते हैं, guys, मैं आप लोग सोच रह होता है, जब अब real world में काम करने जा रहा हो, ठीक है दोस्तों, चले इसे देखते हैं, ctspace, यह हमारा logs है, guys, आपको देख सकतों, यहां कब क्या हो रहा है, यह सब कुछ आपको यहां से दिखेगा, ठीक है, जैसे यह मैंने आपको दिख रहा होगा, सबसे पहले क्या होगा हो रहा है, आपको कब package आपका install हो रहा है, कब नहीं हो रहा है, तो यह सारी के सारे चीज़े, guys, आप यहां से देख सकते हो, let's suppose कि आपका deployment fail हो गया, ठीक है, अब आप सोच रहों कि भाई, server पैसा क्या हो रहा है, कि मैंना deployment fail हो जा रहा है, तो आप यहां से logs को check करके, आप आप लोग troubleshoot कर सकते हो, तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही काफी है, guys, please मेरे वीडियो को subscribe किजे, like किजे, और comment जरूरी किजे, कोई भी issue हो, you can send me an email anytime, चलो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही, thank you, bye-bye